नमस्कार दोस्तों, आज बनाऊंगी सफ़ेद छोले palak के साथ मिक्स करके बिल्कुल ही न्यू स्टाइल में। खा करके आपको बहुत अच्छा लगेगा। recipe देखें। सबसे पहले सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने palak को उबाल लिया है। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल के ठंडा हो जाने के बाद इसे ग्राइंड कर लूँगी। अब एक कढ़ाई में तीन टेबलस्पून सबसे पहले तेल गरम किया, उसमें दो इलायची, दो लौंग डाल दिया है, एक छोटा चम्मच ज़ीरा, साथ में तीन टमाटर, उसी में मैंने डाल दिया था दो तीन हरी मिर्च और अदरक और थोड़ा सा धनिया का पत्ता, सबको एक साथ ग्राइंड कर दिया था। अब इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, लेकिन साथ में ही नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच देगी मिर्च का पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा काली मिर्च और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल के इसे मिक्स करेंगे और भूनेंगे बिल्कुल ऑयल सेपरेट होने तक। अब आप देख सकते हैं ये भुन चुका है। तो इसी स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ palak, जो कि मैंने ऑलरेडी ग्राइंड करके रखा हुआ था, साथ में थोड़ा सा पानी। इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे उबले हुए छोले। इसे मैंने पहले उबाल लिया था, तो अब छोले के साथ इसे भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, तीन चार मिनट तक। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे थोड़ा पानी ऐड किया जाए तो उबले हुए छोले का पानी आप इसमें ऐड करते हैं, कर सकते हैं। अगर आपको इतना ही थिकनेस चाहिए इसका, यानी इतना ही आप गाढ़ा खाना चाहते हैं, तो आप इसे बस अब फ्लेम बंद कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया इसमें, जिसमें मैंने छोले उबाला था, उस बस इसे दो तीन मिनट तक कवर करके सिर्फ पकाया है मैंने, और उसके बाद फ्लेम को मैंने कर दिया है बंद। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये जो palak वाला छोले है, इतना ज़बरदस्त लगा खा करके, बिल्कुल न्यू स्टाइल में मैंने आपके साथ शेयर किया है। अब ऊपर से एक दो चम्मच घी गरम करके इसमें थोड़ा सा देगी मिर्च डाल के फ्लेम को बंद कर दिया और इसके ऊपर से थोड़ा सा तड़का लगाएंगे घी और देगी मिर्च का, और जिंजर जूलियन इसमें अदरक डालेंगे अदरक का, और उसके बाद बस सर्व करेंगे इसे जैसे मन हो। आप इसे पराठे के साथ खा सकते हैं, पूरी के साथ खा सकते हैं, सिंपल रोटी के साथ भी खा सकते हैं। recipe ट्राई कीजिए, बिल्कुल नई recipe है, आपको बहुत पसंद आने वाली है। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।